नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Ethiopia की टिग्रे क्राइसिस। वैसे तो देखिए दोस्तों, ये इशू थोड़ा पुराना है, बट बात यह है कि मैंने इस पीपीटी को लगभग 10 से 12 दिन पहले ही प्रिपेयर कर लिया था। मुझे रिकॉर्ड करने का समय नहीं मिल रहा था, तो अब जब मैं इस पीपीटी को रिकॉर्ड करके डाल रहा हूँ, थोड़ा सा डिले हो चुका है इशू, बट कहीं ना कहीं Ethiopia की पूरी कल्चरल हिस्ट्री मैंने बता रखी है इसमें। जो भी आपको ऑनलाइन दूसरी वीडियोस मिलेंगी Ethiopia की टिग्रे क्राइसिस को लेके, वो कहीं ना कहीं आपको इस क्राइसिस की पूरी हिस्ट्री नहीं बताएंगी। पूरे एथनिक क्लैश, Ethno-federalism का कंसेप्ट क्या है, Ethiopia देश में जो कल्चरल हिस्ट्री है इनकी अलग-अलग कम्युनिटीज़ की, वो किस तरीके से इवॉल्व हुई है, और इसको लेके आज की डेट में जो क्राइसिस हमारे सामने खड़ी हो गई है और ये आगे कितनी बड़ी हो सकती है, इसके बारे में कुछ व्यू पॉइंट्स हैं। तो Ethiopia की पूरी टिग्रे क्राइसिस को हम लोग यहाँ पे डिकोड करेंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, जिन डॉट से जवाब दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए इस लेक्चर की पीडीएफ के लिए। Ethiopia का नाम क्या है? Official name Federal Democratic Republic of Ethiopia. Ethiopia East African land lock country है हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। इसके बॉर्डर है कहाँ पे? Eritrea to the north, Djibouti to the north east, Somalia to the east, Kenya to the south, South Sudan to the west and Sudan to the north west. देख लेते हैं एक बार मैप, जो भी मैंने अभी आपको कंट्रीज बताई। तो नॉर्थ में आ रहा है इरिट्रिया। पहले इरिट्रिया Ethiopia का ये पार्ट था, बाद में ये अलग हो गया, ठीक है। तो जब इरिट्रिया Ethiopia का ये पार्ट था तो रेड के साथ, रेड सी के साथ बाउंड्री लगती थी। Ethiopia एक लैंडलॉक कंट्री नहीं था। अभी के लिए Ethiopia एक लैंडलॉक कंट्री बन चुका है, कोई भी सी की बाउंड्री इससे नहीं लगती। ईस्ट में जिबूती है, सोमालिया है। साउथ में आ जाइए Ethiopia के तो केनिया है। अगर आप आ जाओ इसके साउथ वेस्ट में तो साउथ सूडान है, और प्रॉपर वेस्ट में क्या है? सूडान है। तो Eritrea, Djibouti, Somalia, Kenya, South Sudan, Sudan. Actually में साउथ सूडान और सूडान भी दोनों एक ही कंट्री थी पहले, बाद में ये दोनों दो भागों में टूट गई। इनके बीच भी लड़ाई हो रही थी on the basis of ethnic clashes, मतलब एथनिसिटी के बेसिस पर लड़ाई हो रही थी। अगर पॉपुलेशन देखी जाए Ethiopia की तो लगभग 10 करोड़ 90 लाख लोग रहते थे Ethiopia में 2019 में। ट्वेल्थ मोस्ट पॉपुलर नेशन है। अफ्रीका का सेकेंड मोस्ट पॉपुलर नेशन, सबसे ज्यादा पॉपुलस कौन है अफ्रीका में? तो नाइजीरिया सबसे ज्यादा पॉपुलस है, ठीक है। अगर बात की जाए, अच्छा एक और बात, Ethiopia के लिए एक important factor, most populous landlocked country in the world, ये याद रखना भैया, एमसीक्यू में आ सकता है। कंट्री का एरिया कितना है? 11 लाख स्क्वायर किलोमीटर। लार्जेस्ट सिटी क्या है? अदिस अबाबा। कहीं दिख रही है आपको लार्जेस्ट सिटी? ये दिख रही है यहाँ पे। This is basically Addis Ababa on the map of Ethiopia. ये है इनकी कैपिटल। कहीं ना कहीं क्रिश्चियनिटी और इस्लाम धर्म प्रैक्टिस करते हैं लोग अदिस अबाबा यानी Ethiopia के अंदर। इसको फॉरेन रूल से आज़ादी मिली थी। एथनिसिटी का एक बहुत मेजर रोल है Ethiopia के अंदर, कैसे है उसके बारे में भी बात करेंगे।
अभी के लिए Ethiopia के प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो Abiy Ahmed साहब हैं, ये रहे इनका नाम। नाम याद रखिएगा, किसी वन लाइनर में पूछा जा सकता है, बहुत न्यूज में रहे हैं। Abiy Ahmed साहब नोबेल प्राइज विनर है। कहीं ना कहीं Abiy Ahmed साहब हैं तो नोबेल प्राइज मिरस, लेकिन जो टिग्रे रीजन है देश का, कंट्री के बिल्कुल एक्सट्रीम नॉर्थ में है, जो कि एरिट्रिया के साथ बाउंड्री शेयर करता है, इस टिग्रे रीजन में एक मिलिट्री एक्शन को इनिशिएट किया है मिस्टर Abiy Ahmed ने। और ये मिलिट्री एक्शन किसके अगेंस्ट फोकस्ड है? टिग्रियन PeopleLiberationFront के अगेंस्ट ओपन है। ये टिग्रियन PeopleLiberationFront एक मिलिशिया कम पॉलिटिकल पार्टी है। ये जो TigrayPeopleLiberationFront है, Ethiopia की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में टीपीएलएफ की बहुत चलती है, बट कहीं ना कहीं Abiy Ahmed ने टीपीएलएफ की औकात को कम करने की कोशिश की है, जिसके चलते टीपीएलएफ ने भी रेजिस्ट किया और पूरा का पूरा बवाल फैलता नजर आ रहा है। अगर आप बात करो ओवरऑल Ethiopia के डिवीजन्स की, नाइन रीजनल स्टेट्स हैं Ethiopia में। जो टिग्रे वाला स्टेट है, इसको आप रीजन वन भी बोलते हो, इसके फेडरल यानी Ethiopia के फेडरल संविधान के हिसाब से, और इस टिग्रे रीजन की जो लार्जेस्ट सिटी है वो है मकेल, इसकी कैपिटल भी है। टिग्रे फिफ्थ लार्जेस्ट है एरिया में Ethiopia के नाइन रीजनल स्टेट्स में, फिफ्थ पॉपुलस है और फिफ्थ मोस्ट डेंसली पॉपुलेटेड है। तो ये जो नाइन रीजन है Ethiopia भी आपको नजर आ रहे हैं, सबसे नॉर्थ में आपको नजर आ रहा है दोस्तों टिग्रे। और यहाँ पे टिग्रे में जो टिग्रन पीपल हैं, इनमें ही आपकी जो टीपीएलएफ नाम का ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये बहुत ज्यादा एक्टिव है। टिग्रे नाम की जगह पे कौन-कौन लोग रहते हैं? तो टिग्रेन पीपल रहते हैं, इरोब रहते हैं और कुनामा पीपल्स रहते हैं। ये वहां की आप ट्राइब बोल लीजिए या एथनिसिटी अलग मान लीजिए, तो अलग एथनिसिटी बोल लीजिए, अलग ट्राइब बोल लीजिए, जो आप बोलना चाहो वो बोल लो। अब थोड़ा इस टीपीएलएफ की हिस्ट्री देख लेते हैं दोस्तों। ये बना था 1975 में as a resistance army of Tigrayan people. देखिए ये जो टीपीएलएफ नाम का ऑर्गेनाइजेशन है ना दोस्तों, इसने Ethiopia नाम के इस देश के लिए काफी कुछ किया है। Ethiopia में पहले चलती थी मिलिट्री डिक्टेटरशिप, और ये मिलिट्री डिक्टेटरशिप कौन चलाता था? डर्ग नाम का एक ऑर्गेनाइजेशन चलाता था। ये जो डर्ग नाम का ऑर्गेनाइजेशन था ये 1974 में बना था। कहीं ना कहीं इस डर्ग नाम के ऑर्गेनाइजेशन के मिलिट्री डिक्टेटरशिप को रोकने के लिए 1975 में एज अ रेजिस्टेंस पैदा हुआ टीपीएलएफ, और कहीं ना कहीं टीपीएलएफ को उन्नीस सौ इक्यानवे में उखाड़ फेंका गया आर्म्ड रेबल्स द्वारा। इसमें टीपीएलएफ का एक मेजर रोल था। तो टीपीएलएफ का एक मेजर रोल रहा है मिलिट्री डिक्टेटरशिप से आजाद कराने में किसको? Ethiopia को। फाइनली आप देखोगे टीपीएलएफ जब उन्नीस सौ इक्यानवे में डर्ग को उखाड़ फेंकेगा तो उसके बाद उनको पूरे Ethiopia में नेशनल हीरोज की तरह देखा जाएगा, और टीपीएलएफ के जो लीडर थे मेलेस जेनावी, ये बन जाएंगे इंटरिम प्रेसिडेंट ऑफ Ethiopia कब? 1991 में। फिर ये बन जाएंगे पहले इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर कब? 1995 में। और जो देश का एथनो फेडरल सिस्टम चल रहा है जो कि 2012 तक पावर में रहा, इसमें कहीं ना कहीं क्रेडिट किसको जाता है? मेलेस जेनावी को, जो कि एक टीपीएलएफ लीडर है। आप बोलोगे कि भाई ये एथनो फेडरल सिस्टम क्या होता है? Ethno-federalism का मतलब ये होता है एक ऐसी federal system of national government जहां पे पावर को रीजन वाइज बांटा गया है और उन रीजन्स में किसी एक एथनिसिटी के लोग डोमिनेंट है। तो मल्टी एथनिक रीजन्स है और ये जो मल्टी एथनिक रीजन्स हैं, इन रीजन्स ने ओवरऑल सेंट्रलाइज्ड लीडरशिप में पावर को बांट रखा है। यानी एथनिसिटी के हिसाब से पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन है, एथनिसिटी के हिसाब से ताकत को बांटा गया है, इसको बोला जाता है एथनिक फेडरलिज्म। कहीं ना कहीं इस एथनिक फेडरलिज्म को लेके आए थे मेलेस जेनावी, जो कि टीपीएलएफ के लीडर थे, इसलिए इस एथनिक फेडरलिज्म के कंसेप्ट को Ethiopia में जेनाविज्म भी बोला जाता है। आज की डेट में भी इथनो एथनिक फेडरलिज्म वाला जो स्ट्रक्चर है वो डोमिनेंट है, कहीं ना कहीं उस स्ट्रक्चर के साथ ही खिलवाड़ किया है Abiy Ahmed साहब ने, तभी Ethiopia में इतना बवाल हो गया। अब बात की जाए दोस्तों, Ethiopia की गद्दी पर राज किया है एक पॉलिटिकल पार्टी ने जिसका नाम है EPRDF, Ethiopian People Revolutionary Democratic Front. ये जो Ethiopian People Revolutionary Democratic Front था, इस कॉलिशन को बनाया था मिस्टर मेलेस जेनावी ने। मेलेस जेनावी एक टीपीएलएफ लीडर थे। अब जब आप बात करोगे मेलेस जेनावी साहब की, तो इनको ऑथोरिटेरियन भी बोला जाता था। कहीं ना कहीं इनके राज के खिलाफ बहुत सारे मास प्रोटेस्ट हो रहे थे, लोग इनसे खुश नहीं थे। बट ये जो कॉलिशन है ना दोस्तों, Ethiopian People Revolutionary Democratic Front, ऐसा नहीं है कि इसमें केवल टिग्रन पीपल है, इसमें ओरोमो डेमोक्रेटिक पार्टी का भी रिप्रेजेंटेटिव था, अमहारा डेमोक्रेटिक पार्टी का भी रिप्रेजेंटेशन था, Southern Ethiopian People's Democratic Movement का भी रिप्रेजेंटेशन था। लेकिन इस ईपीआरडीएफ में जो सबसे डोमिनेंट फोर्स थी वो कौन सी थी? टीपीएलएफ। और टीपीएलएफ का राज था थोड़ा थोड़ा अथॉरिटेरियन हो रहा था, थोड़ा थोड़ा डिक्टेटरशिप टाइप का हो रहा था, तो कहीं ना कहीं लोग टीपीएलएफ की लीडरशिप से नाराज थे। जब लोग टीपीएलएफ की लीडरशिप से नाराज हुए और कहीं ना कहीं जो एक मेजर तबका है Ethiopia का, वो भी नाराज थे। एक्चुअली में टीपीएलएफ टिग्रन पीपल की रिप्रेजेंटेटिव है और जो टिग्रन पीपल है वो ओवरऑल Ethiopia की पूरी आबादी का केवल 6% है। ओरोमो पीपल पूरी आबादी का 34% है, अमहारा पीपल पूरी आबादी का 27% है। तो कहीं ना कहीं टिग्रन पीपल एक तो डोमिनेंट हो रहे थे, ऑटोक्रेटिक लीडरशिप की तरफ जा रहे थे, डिक्टेटरशिप की तरफ जा रहे थे। तो भाई देश के अलग अलग तबके के लोग खड़े हो गए और बोले कि भैया एक तो टिग्रन पीपल माइनॉरिटी में, उसके ऊपर से हमारे ऊपर ये अथॉरिटेरियन पना दिखा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं टीपीएफ को, टीपीएलएफ को रियलाइज हुआ कि भाई कुछ तो करना पड़ेगा, ऐसे तो लोग हमारे राज को झेल ही नहीं रहे। तो ईपीआरडीएफ नाम का जो कॉलिशन है जिसमें टीपीएलएफ डोमिनेंट था, टीपीएलएफ की लीडरशिप ने क्या किया कि 2018 में मिस्टर Abiy Ahmed, जो कि एक फॉर्मर मिलिट्री इंटेलिजेंस ऑफिसर थे, उनसे बोला कि आप गवर्नमेंट को लीड करिए, प्राइम मिनिस्टर बनिए। और मिस्टर Abiy Ahmed prime minister बन गए और मिस्टर Abiy Ahmed Oromo community को बिलोंग करते हैं। अब समझिए, ईपीआरडीएफ जिसमें मेजर जो रोल प्ले करने वाली पार्टी थी वो थी टीपीएलएफ, टिग्रन पीपल की रिप्रेजेंटेटिव। उन्नीस में Ethiopia से मिलिट्री रूल उखाड़ के फेंकने में इस टीपीएलएफ का मेजर रोल था। मेलेस जेनावी ताकत में आए थे। मेलेस जेनावी ने ये ईपीआरडीएफ बनाया था और ईपीडीएफ में टिग्रे पीपल डोमिनेंट है। कहीं ना कहीं टिग्रे पीपल के राज को लोग माने, इसलिए टिग्रेन पीपल ने टीपीएलएफ ने मिस्टर Abiy Ahmed जो कि एक ओरोमो है उनको प्राइम मिनिस्टर बना दिया। लेकिन इसके बाद चीजें बदलने लगेंगी। ओवरऑल जो एथनो फेडरल अरेंजमेंट था इसके अगेंस्ट बहुत सारी आवाजें उठने लगेंगी। ओरोमोस बोलेंगे हमारी 34% आबादी है, अमहरा बोलेंगे हमारी 27% आबादी है, टिग्रे पीपल की केवल 6% आबादी है। तो जब टिग्रे पीपल की केवल 6% आबादी है तो इतनी ताकत टिग्रे पीपल के हाथ में क्यों है? और यहाँ पे मिस्टर Abiy Ahmed ने क्या किया कि टीपीएलएफ की ताकत को कम करना शुरू किया। मिस्टर Abiy Ahmed ने की गवर्नमेंट पोस्ट से टीपीएलएफ के फंक्शनरीज को हटा दिया, वो पॉलिटिकल प्रिजनर्स जिनको टीपीएलएफ ने जेल में डाला था उनको छोड़ दिया, फ्री मीडिया को प्रमोट करने लगे। एरिट्रिया नाम का जो देश है जिसका टीपीएलएफ एक दुश्मन है, अगर आप मैप देखो दोस्तों तो थोड़ा मैप पे आ जाता हूं मैं, ये आपको दिख रहा है एरिट्रिया। एरिट्रिया पहले Ethiopia का पार्ट था, बाद में वो Ethiopia से अलग हो गया। ये जो ऊपर का टिग्रेन रीजन है ना दोस्तों, यहाँ के लोगों की एरिट्रिया से बिल्कुल नहीं बनती। इनफैक्ट इस रीजन की जो मोस्ट डोमिनेंट पॉलिटिकल पार्टी है टीपीएलएफ पार्टी, वो टीपीएलएफ पार्टी के एरिट्रिया से नहीं बनती, तो एरिट्रिया से अच्छे रिश्ते टीपीएलएफ पार्टी सपोर्ट नहीं करती। लेकिन प्रॉब्लम यह है Abiy Ahmed साहब ये बोलते हैं कि मैं एरिट्रिया के साथ रिश्ते अच्छा करूंगा, तो इसके चलते भी Abiy Ahmed के बीच में और टीपीएलएफ के बीच में चीजें खराब होने लगी और दोनों ही ईपीआरडीएफ के थे, तो ईपीआरडीएफ अंदर से कमजोर पड़ने लगा। प्लस मिस्टर Abiy Ahmed, मैंने आपको बताया कि ओरोमो कम्युनिटी के मेंबर है, तो कहीं ना कहीं ताकत को एथनो फेडरल अरेंजमेंट में पॉपुलेशन के हिसाब से कंसंट्रेट करने की कोशिश कर रहे थे मिस्टर Abiy Ahmed साहब। और टीपीएलएफ जैसा ऑर्गेनाइजेशन जिसने देश को मिलिट्री लीडरशिप से बचाया था, वो अलग बात है कि वो खुद ही अथॉरिटेरियन हो रहा था, वो इस प्रकार का अपने आप से ताकत को खींच लेना क्या वो बर्दाश्त करेगा? ऑब्वियसली बर्दाश्त नहीं करेगा। टीपीएलएफ पार्टी को ऐसा लग रहा है कि हमारे पास जो ताकत थी, जो हमने अपने पास कंसंट्रेट कर रखी थी, वो ताकत हमसे वापस खींची जा रही है, और जब ताकत वापस खींची जा रही है तो वही रिएक्शन आएगा। ताकत वापस खींचने का एक और तरीका था, मिस्टर Abiy Ahmed ने एक नई पॉलिटिकल पार्टी बना दी जिसका नाम था प्रॉस्पेरिटी पार्टी। प्रॉस्पेरिटी पार्टी में जितनी भी कोalition की पार्टीज थी ईपीआरडीएफ की, उन सबने ज्वाइन किया, टीपीएलएफ ने ज्वाइन नहीं किया। टीपीएलएफ को साफ-साफ लगा कि ये जो नई पॉलिटिकल पार्टी है ये मिस्टर एबे ने इसलिए बनाई है ताकि वो पावर को अपने हाथ में कंसोलिडेट करना चाहते हैं। और फिर टीपीएलएफ की जो लीडरशिप थी जिसने अपना सेंट्रलाइज्ड बेस अदिस अबाबा बना रखा था जो कि Ethiopia कैपिटल थी, वो अपनी कैपिटल को लेके मकेले, टिग्रे रीजनल कैपिटल में, जो टिग्रे नाम का रीजन दिखाया था ना शुरुआत में ग्रीन रंग के मैप में, उसकी कैपिटल रीजन है मकेले।
तो टीपीएफ वालों ने बोला कि सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट में तो हमारी चल नहीं रही, तो भैया हम अपने इलाके में वापस जा रहे हैं, मकेले को अपना बेस बनाएंगे। अब यहां पे एक बहुत की डिसीजन आता है, मिस्टर Abiy Ahmed बोलते हैं कि जो पार्लियामेंट्री इलेक्शन है मैं इसको पोस्टपोन कर रहा हूं, क्योंकि कोविड नाइनटीन फैला हुआ है तो कोविड नाइनटीन के चलते पार्लियामेंट्री इलेक्शन नहीं हो सकते। टीपीएलएफ को गुस्सा आ गया। टीपीएलएफ में बोला कि भैया पूरी दुनिया में चीजें चल रही हैं, आप कोविड नाइनटीन के बेसिस पे पार्लियामेंट्री इलेक्शंस को कैसे पोस्टपोन कर सकते हो। यहां पे टीपीएलएफ ने मिस्टर Abiy Ahmed के ऊपर इल्जाम लगाया कि आप पावर को अपने हाथ में कंसंट्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखिए दोनों पार्टीज कुछ हद तक गलत है दोस्तों। यहाँ पे टीपीएलएफ भी पूरी तरीके से सही नहीं है और मिस्टर Abiy Ahmed साहब जो कर रहे हैं वो भी पूरी तरीके से सही नहीं है। मिस्टर Abiy Ahmed साहब ने क्लियरली टीपीएलएफ से पावर को छीनने की कोशिश की और टीपीएलएफ रेजिस्ट कर रहा है, लेकिन टीपीएलएफ का जो रेजिस्ट करने का तरीका है वो डेंजरस है। तीन नवंबर को टिग्रन रीजन में जो फेडरल मिलिट्री कमांड थी, यानी Ethiopia की जो मिलिट्री का बेस था, उस बेस पे कब्जा कर लिया टीपीएलएफ के मिलिटेंट्स ने। जो टिग्रन रीजन था ना, ग्रीन वाला, जो एरिट्रिया के साथ बाउंड्री शेयर करता है, वहां पे उन्होंने अपनी खुद की एक फोर्स बना रखी जिसको वो अपनी आर्मी बोलते हैं और इथोपियन गवर्नमेंट के हिसाब से वो मिलिटेंट्स हैं। इन मिलिटेंट्स ने टिग्रन रीजन में जो Ethiopia की आर्मी थी उसकी मिलिट्री कंपाउंड के ऊपर कब्जा कर लिया। उसके बाद मिस्टर Abiy Ahmed ने मिलिट्री ऑपरेशंस डिक्लेयर कर दिया और कहीं ना कहीं मिलिट्री ऑपरेशंस में तोप, गोले, बम बरसाए जा रहे हैं टिग्रन रीजन पे, जिसमें एक्चुअली में नुकसान किसका हो रहा है, उन लोगों का नुकसान हो रहा है जो वहां पे रह रहे हैं। एक और चीज हुई चार नवंबर को दोस्तों, अदिस अबाबा बजट्स एलोकेट करता है। देखिए बजट को, पैसे को डिस्ट्रीब्यूट करने की तो ताकत किसके पास है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। सेंट्रल गवर्नमेंट को लीड कौन कर रहा है, Abiy Ahmed लीड कर रहा है। Abiy Ahmed को पैसा भेजना था टीपीएलएफ के पास, Abiy Ahmed ने टीपीएलएफ को पैसा भेजना मना कर दिया। इनफैक्ट उन्होंने यह बोला है कि जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है मकेले का, देखिए मिस्टर Abiy Ahmed के कहने के बावजूद जो टीपीएलएफ की लीडरशिप थी उन्होंने लोकल लेवल पे जो भी इलेक्शंस होने थे, जो रीजनल इलेक्शंस होने थे टिग्रे वाले इलाके में, वो कंडक्ट करा दिए। आप देखिए इन्होंने क्या किया, Abiy Ahmed साहब ने पार्लियामेंट्री इलेक्शंस को पोस्टपोन कर दिया। टिग्रे वालों ने बोला कि हम इलेक्शंस पोस्टपोन नहीं करेंगे, उन्होंने अपने इलाके में इलेक्शन कंडक्ट करवा दिया। तो Abiy Ahmed ने बोला कि भाई आप हमारे डायरेक्शंस के खिलाफ अगर इलेक्शन कंडक्ट करवा रहे हो तो हम जो पैसा भेजते थे आपके थ्रू लोगों के पास वो नहीं भेजेंगे। पर मिस्टर Abiy Ahmed ने कहा कि हम लोगों के पास पैसा भेजेंगे, बट वो जो लोगों के पास पैसा है वो सीधे सीधे लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू जाएगा, और वो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन जो वहां की रीजनल पार्टी है उसको भी रिपोर्ट करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट को भी रिपोर्ट करता है। तो Abiy Ahmed कोशिश ये कर रहे हैं कि जो पॉलिटिकल लीडरशिप है टीपीएलएफ की टिग्रे रीजन में, उसको कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं और डायरेक्ट लोगों के साथ कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। But mister Abiy Ahmed Oromo community के हैं और टिग्रन रीजन में टिग्रन कम्युनिटी के लोग रहते हैं।
और जब एथनिसिटी और कम्युनिटी पे बात आ जाती है तो एक दूसरी कम्युनिटी का पर्सन एक दूसरी कम्युनिटी के पर्सन्स के ऊपर इन्फ्लुएंस रखे, ये करना काफी मुश्किल होता है। कहीं ना कहीं मिस्टर Abiy Ahmed को टिग्रेन रीजन के ऊपर अगर कंट्रोल रखना था तो टीपीएलएफ की लीडरशिप के साथ अच्छा बना के रखनी चाहिए थी, बट मिस्टर Abiy Ahmed ने टीपीएलएफ की लीडरशिप के साथ पंगा मोल लिया, डायरेक्ट लोगों के साथ कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और डायरेक्ट लोगों के साथ कनेक्ट हो नहीं पा रहा है। जब पैसा रोक दिया ना Abiy Ahmed ने टीपीएलएफ का, टीपीएलएफ ने साफ-साफ बोला कि ये जो पैसा रोका गया है this is basically tantamount to a declaration of war. और यहाँ पे बवाल सा छिड़ गया, एक सिविल वॉर की क्राइसिस सी उठती यहाँ पे नजर आ रही है। तो ऐसा लग रहा है कि जो टिग्रेन की रीजनल गवर्नमेंट और यूरोपियन फेडरल अथॉरिटीज है उनको आपस में बैठ के बातचीत करनी चाहिए। भाई बातचीत नहीं हुई तो एक मेजर क्राइसिस यहाँ पे शुरू हो सकती है। तो कहीं ना कहीं फेडरल गवर्नमेंट ने जो बजटरी कट्स किए हैं उस पैसे को तुरंत रिलीज करना चाहिए, और कहीं ना कहीं जो टीपीएलएफ की लीडरशिप है उनको सीधे सीधे भैया फेडरल अथॉरिटीज के साथ बैठ के बातचीत करनी चाहिए। जो लड़ाई हो रखी है ये सही है नहीं। कहीं ना कहीं इसका जो ओवरऑल जियोपॉलिटिकल एंगल है वो भी डेंजरस है। Ethiopia की सेंट्रल गवर्नमेंट की काफी अच्छे रिश्ते हैं किसके साथ? एरिट्रिया के साथ। यहाँ पे आपको दिख रहा है एरिट्रिया, तो एरिट्रिया के साथ बहुत अच्छे रिश्ते हैं किसके? Ethiopia की गवर्नमेंट पे। वहीं पे ये जो टिग्रे रीजन है यहाँ पे, इस टिग्रे रीजन के बिल्कुल अच्छे रिलेशन नहीं है एरिट्रिया के साथ, बट कहीं ना कहीं इस टिग्रे रीजन वाले लोगों के सूडान के साथ अच्छे रिलेशन है। और सूडान का खुद Ethiopia के साथ लैंड बॉर्डर का इशू है, तो सूडान के साथ जो Ethiopia का लैंड बॉर्डर इशू है और जो टीपीएलएफ की अच्छी लीडरशिप रही है सूडान के साथ, उसके चलते हो सकता है कि सूडान बैक एंड से टीपीएलएफ की लीडरशिप को मदद देने लगा, और सूडान अगर टीपीएलएफ की लीडरशिप को मदद देने लगा तो Ethiopia के लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। ये वॉर बहुत लंबा चलेगा। जितनी आसानी से मिस्टर Abiy Ahmed सोच रहे हैं कि वो तिग्रेन पीपल को दबा देंगे, उतनी आसानी से दबा नहीं पाएँगे। कहीं ना कहीं टीपीएलएफ भी कुछ बहुत अच्छा काम नहीं कर रहा। टीपीएलएफ ने कुछ गोले दाग दिए एरिट्रिया की तरफ ताकि एरिट्रिया भी इस जियोपॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व हो जाए। ओवरऑल जो सिचुएशन है ना वो बहुत खराब होती नजर आ रही है, और बहुत जरूरी है कि यूएसए, यूरोपियन यूनियन और खासकर चाइना जैसी कंट्रीज जिन्होंने बहुत हद तक इन्वेस्टमेंट कर रखा है आपका Ethiopia के अंदर, वो इन्वॉल्व हों, लीडर्स के साथ सामने बैठ के बातचीत कराने की कोशिश करें, नहीं तो पूरा जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका का इलाका है वो डिस्टेबलाइज हो जाएगा। Ethiopia, सोमालिया, जिबूती, इरिट्रिया, ये सब आपके हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आते हैं। तो ये था आज का एनालिसिस दोस्तों। I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you for watching, have a great day.